हरे खृष्णा दोस्तों मैं हूँ सोनाली और एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूटूब चैनल लड़ू गूपल की सेवा में स्वागत है चलिए तो फिर आज के वीडियो में हम देखेंगे कि जगनातपुरी में मैंने शॉपिंग काहा से की है आज के वीडियो में हम जगनातपुरी का शॉपिंग मार्केट देखेंगे तो हम जो मंदिर के आसपास का जो जगनातपुरी का मार्केट है वो पूरा मार्केट आज यहाँ पर कवर करेंगे और साथ ही इसके नेक्स वीडियो में मैं आपको बीच मार्केट का भी टूर करवाऊंगी तो प्लीज चाइनल पर एंड तक बने रही है आपको अगर पूरा शॉपिंग ब्लॉग के देखना हो और बाकी के भी जगनातपूरी, गंगा सागर और कोलकोता टूर के वीडियो देखने हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिन्क दे दिए वीडियो की वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं तो आईए सबसे पहले वीडियो की चुरुबात करते हैं तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम जगनात्पुरी पोहुच चुके हैं मंदीर का अद्वज आपको दिख रहा होगा वीडियो में मंदीर के अंदर मोबाइल अलाउड नहीं है तो मैं आपको मंदीर के अंदर के वीडियो नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि हमें मोबाइल अंदर अलाउड नहीं है तो दर्शन हमने अगले दिन ही कर लिये थे तो आज का दिन हम स्पेशली घूमेंगे शॉपिंग करेंगे सबसे पहले हम मंदीर के आसपास का मार्केट देख लेंगे मंदीर के आसपास बहुत ही सुन्दर और रिजनेबल अच्छा मार्केट है जहाँ पर हमें सारी चीज़े मिल जाएंगी जैसे की हैंडलोब मार्केट बहुत सुन्दर सी साडिया, कपड़े और शंक से बनाई हुई चीज़े डेकोरेटिव एटम बहुत सुन्दर यहाँ पर आपको मिलेंगे तो आए सबसे पहले नाष्टा कर लेते हैं हम यहाँ पर हम नाष्टा कर रहे हैं बहुती सुन्दर और यमी टेस्टी यहाँ की इडली थी तो देखिए ठीक मंदिर के सामने यहाँ पर एक कॉंपलेक्स मना हुआ है यहाँ पर हम अंदर देखेंगे मार्केट देखिए फुली कॉटन के हैंडलूम के गाउन है यहाँ पर सिर्फ 250 रुपीज में बहुत थी बढ़िया और अच्छी कॉलिटी थी साथी बेटशीट, स्टोल या बच्चों के कपड़े देखिए 250 में सिर्फ इतने अच्छे सुन्दर सुन्दर से टॉफ है सिर्फ 250 में साइजेस आपको यहाँ पर अविलेबल मिल जाएंगी एकसेल, डबल एकसेल, एल, स्मॉल देखिए बच्चों की वेराइटी भी बहुत जादा सुन्दर थी यहाँ पर मैं तो कन्फ्यूजी हो गई क्या ले और क्या ना ले तो साडियों का मार्केट भी हम देखेंगे साथी जो मैं इसका नेक्स वीडियो अपलेट करने वाली हूँ बीच मार्केट का वो भी बहुत बहुत सुन्दर वीडियो बना है फ्लीज वो भी देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए आपको बहुत सुन्दर मैं साडि की वेराइटी दिखाओगी यहाँ पर साडि मार्केट थोड़ा कम था तो मैं आपको थोड़ी कम यहाँ पर वेराइटी दिखा पाऊंगी बढ़ जो इसके बाद का वीडियो नेक्स वीडियो अपलोड करूंगी वहाँ पर आपको बहुत सारा बहुत बड़ा पूरी का मार्केट देखने को मिलेंगा जिसे बीच मार्केट भी कहा जाता है या फिर स्वर्गोदार मार्केट दिखिये सारी जो जरूरत की चीजे है या डेली कुछ लेडिस की चीजे है वो यहाँ पर आराम से आपको मिल जाएंगी मंदिर के सामने ही और मुझे तो जादा कॉस्ट ली ये मार्केट नहीं लगा रिजनेबल चीजे थी बेट शीट हमने यहाँ पर ली है वो भी बहुत जादा और अच्छी कॉलिटी की हमें मिली है ये देखिये मैं पहले बाहर से आपको ये मार्केट पूरा टूर करवाऊंगी सारी इस तरह से कंप्लेक्स में दुकाने बनी हुई है बश देखिये बहुत सुन्दर दवश दिख रहा है आसे तो देखिये सबसे पहले मैंने मेरे लिए साडी की शॉपिंग की क्योंकि कोलकाता आई तो मेरी इच्छा थी मुझे यहां की जो फेमस साडी रहती है जो पूजा के लिए पहनती है वो साडी लेनी थी तो मैंने दो साडी लिए एक मेरे लिए और एक मेरी सासुमा के लिए तो मुझे ये साडीया बहुत पसंद आई तो इसके बाद में हम चलेंगे और अंदर के मार्केट में देखिए बहुती सुन्दर कॉटन की प्यूर हैंडलों की साडिय बाईया के शॉप पर है यहाँ पर मैं कुछ और साडिया देखने के लिए आई थी जो कॉंपलेक्स वाला मर्केट मैंने आपको बताया था अंदर के दुकाने थी यह बाईया ने भी हमें बहुत सुन्दर साडिया दिखाए थी यह दिखिए यह बेटशीड है यह बेटशीड पर देखिए कितने सुन्दर से को नार्क सुर्य मंदिर के जो विल है वो बनाए गए है और कलर वेराइटी आपको मल्टिपल वेराइटी कलर यहाँ पर मिल जाएंगे देखिए कैटलोग आप लेख सकते है साडियों के इस तरह से मतलब क्या है यह मैं बताओ बहुत ही सुन्दर और अच्छी अच्छी साडिया थी यहाँ पर जैसी आप चाहते हो वैसी वो साडिय दिखा देंगे चैनल अच्छा लोगा हो तो प्लीज चैनल को लाइक, सस्क्राइब और शेयर, कमेंट जरूर करिए देखिए इसके बाद में यह शंक का मार्केट है यह मिरर देखिए बहुत थी खूसूरत मिरर है, मुझे यह तो मिरर बहुत पसंद आए तो मैंने इसमें से एक मिरर भी मेरे लिए लिया है और बहुत ही अच्छे और रिजनेबल कॉलिटी का सामान है आप अपने घर के लिए डिकोरिट्यू आटम में या फिर लगाने के लिए चैज़े ले सकते हैं चैनल अच्छा लगाओ तो सब्सक्राइब कीजिए हरे क्रिश्ना